हेलो एंड वेलकम, आप सभी का स्वागत है current affairs daily by Knowledge Hub. अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लें। तो आज है 6 January 2022, तो आज से जुड़ी यानी 6 January से जुड़ी जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं वो हम लोग इस लेक्चर में पढ़ेंगे। तो अगर आपको इस लेक्चर के पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले, जिसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर चुका हूँ। ओके, तो स्टार्ट करते हैं आज की पहली न्यूज़ के साथ। जो धर्मेंद्र प्रधान ने लॉन्च किया, धर्मेंद्र प्रधान कौन है? जो एजुकेशन मिनिस्टर है, उन्होंने लॉन्च किया है NEAT 3.0 यानी national educational alliance for technology third edition. इसकी जो थर्ड एडिशन है उसे लॉन्च किया है। और साथ ही साथ ही AICTE यानी all India council for technical education, इन दोनों को prescribe technical books in regional language. तो इन्होंने क्या लॉन्च किया है, जो एजुकेशन मिनिस्टर है, जो नियाट होता है और AICE CTE, इन दोनों का जो टेक्निकल बुक्स होते हैं उसे सारे रीजनल लैंग्वेजेस में अब अवेलेबल हो जाएंगी। तो इसी चीज़ को इन्होंने लॉन्च किया है। ओके, तो इतनी चीज़ आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, ministry of culture and CSC यानी common services centres, ministry of culture और कॉमन सर्विसेज सेंटर, इन दोनों ने इनको ये अंडरटेक करेंगे इंडिया के first ever cultural survey of villages. इन दोनों ने मिलकर अभी क्या करेंगे, इंडिया के first ever cultural survey of villages को अंडरटेक करेंगे, यानी इसका भी ध्यान ये लोग रखेंगे या फिर जो भी है आगे के प्रोसीजर से ये इन्हीं के द्वारा अभी कंडक्ट किया जाएगा। ओके, तो ये थी न्यूज़। आगे अगले न्यूज़ में बढ़ते हैं। हिमाचल प्रदेश क्या बन गई है, इंडिया की LPG enabled and smoke free Indian state बन गई है। यानी अब इंडिया, इंडिया यानी हिमाचल प्रदेश में क्या हो गया, हर घर में जो एलपीजी कनेक्शंस होते हैं ना, एलपीजी यानी लिक्विड पेट्रोलियम गैस, ये जो कनेक्शंस है ये हर घर को पहुंच चुका है। इसी के साथ ये इंडिया की पहली स्टेट बन गई है जहां पर अभी स्मोक नहीं होगा। स्मोक यानी जो चूल्हे ऐसे होते हैं ना जिसमें से पोल्यूशन होता है, तो वैसी अभी बंद हो चुकी है। और ये हिमाचल प्रदेश की जितने भी घर है वहाँ पर एलपीजी कनेक्शंस अभी मिल चुके हैं। तो ये है हिमाचल प्रदेश के बारे में। तो बात कर लेते हैं यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है जयराम ठाकुर। ओके, तो यहाँ के जो कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स होते हैं जैसे कि मनाली विंटर कार्निवल और लोहरी मकर संक्रांति जो हाल ही में हो, हुआ है, मकर संक्रांति और हालदा फेस्टिवल, ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स होते हैं यहाँ पर। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है। अगला है एजूर पावर कमीशन, इन्होंने क्या है 600 मेगावाट की जो एस ई सी आई यानी solar energy corporation of India इनको प्रोजेक्ट दिया गया है। कहाँ पर? राजस्थान में। ये लार्जेस्ट और सिंगल साइट सोलर प्रोजेक्ट है इंडिया का। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाती है। क्या है ये? लार्जेस्ट और सिंगल सोल साइट प्रोजेक्ट है, कहाँ पर? राजस्थान का। तो कौन डेवलप करेगा? एजूर पावर, जिस किसके साथ? एस ई सी आई यानी solar energy corporation of India, इनके साथ मिलकर 600 मेगावाट का जो ट्रांसमिशन सिस्टम है ये बनाया जाएगा। तो अब बात कर लेते हैं जो ये जो अजूर पावर ग्लोबल है इनके बारे में। तो इनके जो M D and managing director हैं रनित गुप्ता, और इसकी हेडक्वार्टर की बात करें न्यू दिल्ली में है। अब बात कर लेते हैं एस ई सी आई यानी solar energy corporation of India के बारे में। तो इसकी जो मैनेजिंग डायरेक्टर है वो है सुमन शर्मा और हेडक्वार्टर्स है न्यू दिल्ली में। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर जो कि है आरबीआई ने रिलीज़ किया है एक फ्रेमवर्क किस चीज़ के लिए? स्मॉल वैल्यू ऑफलाइन जो डिजिटल पेमेंट्स होते हैं इस चीज़ का एक फ्रेमवर्क रिलीज़ किया है। ओके, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट उतनी है नहीं, बट हाँ आप लोग को ध्यान देना है ये जो small value offline digital payments है इसका मतलब ये स्मॉल वैल्यू मतलब ये कितना है, ये है 200 से लेकर 2000 तक की जो भी वैल्यू की जो पेमेंट्स होते हैं उस चीज़ को लेकर ये बात चल रही है। Small value offline digital payments ये कितना कौन सा रेंज में है, ये 200 से 2000 तक का है। इस चीज़ को आपको ध्यान देना है। अगली है एन बी, सॉरी माफ़ करिएगा एक सेकेंड वेट करिए, हाँ एन बी बी एल ने क्या हुआ लॉन्च किया है U P M S to simplify recurring bill payments. ये एन बी यानी N P C I Bharat bill pay limited, इन्होंने लॉन्च किया है यू पी एम एस यानी यूनिफाइड प्रेजेंटमेंट मैनेजमेंट सिस्टम, ऐसी एक सिंप्लीफाइड रिकरिंग बिल पेमेंट। देखिए इसमें क्या है कि जो भी एक बिल होगा उसे आप थोड़ी किस्तों में आप बिल पे कर सकते हैं, यानी फर्स्ट, फर्स्ट टाइम आप वन फोर्थ भर दिए या वन थर्ड भर दिए, इस हिसाब से छोटे छोटे टुकड़ों में आप इसका पेमेंट कर सकते हैं। तो ये किसने डेवलप किया है, ये किसके द्वारा हो रहा है, एन बी बी एल यानी N P C I Bharat bill pay limited, इनके द्वारा ये बनाया जा रहा है। ओके, अब बात कर लेते हैं एन पी बी एल की जो सी ई ओ है उनके बारे में। तो उनका नाम है नूपुर चतुर्वेदी, जिसको एस्टैब्लिशमेंट हुआ था, जिसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ है 2021 में, यानी पिछले ही साल इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ है। और इसकी हेडक्वार्टर्स की बात करें तो मुंबई महाराष्ट्र में है। आगे बढ़ते हैं, इंडिया की जो सबसे पहली इंडेक्स, जो क्रिप्टो करेंसी की जो इंडेक्स होती है, जैसे कि आपको पता ही होगा जो स्टॉक एक्सचेंज, जो शेयर मार्केट में क्या होता है, सेबी होती है, सेबी के अंडर में सेबी रेगुलेट करती है जो जो स्टॉक्स होते हैं निफ्टी और निफ्टी फिफ्टी और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में बात करें तो सेंसेक्स की थर्टी कंपनीज। तो ये क्या हो गई, ये एक इंडेक्स है। ओके, तो इसी के तरह जितने भी सारे जो क्रिप्टो करेंसीज हैं उसका एक इंडेक्स बनाया जाएगा जिसमें टोटल आई सी फिफ्टीन यानी फिफ्टीन इसमें टोकन्स होंगी जो क्रिप्टो करेंसीज होती हैं, वैसी फिफ्टीन करेंसीज होंगी, उसकी एक इंडेक्स बनाई जाएगी और वो इंडिया की सबसे पहली इंडेक्स है जो कि क्रिप्टो करेंसीज के ऊपर बनाई जा रही है, जिसका नाम है क्रिप्टो वायर। यानी क्रिप्टो वायर ने ये चीज़ लॉन्च कर रही है। ठीक है, देखिए अभी तक क्रिप्टो करेंसी के ऊपर आरबीआई के द्वारा कोई भी इम्पोर्टेंट वैसे कुछ न्यूज़ नहीं आया है, तो हमें इसके ऊपर थोड़ी सी अगर कोई भी इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो कर सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट हाँ, जिस जिसके साथ यानी जिस पार्टनर या फिर जिस ऐप के साथ आप लोग कर रहे हैं उसमें आप अपना फुल केवाईसी कर लें, ताकि आपका जो भी जो भी आपका बाइंग है या फिर कुछ भी किया है उसकी एक प्रॉपर डेटा रह सके। ओके, तो ये चीज़ आप लोग ध्यान दीजिएगा और आपको कुछ नहीं कहना है। तो अब बात कर लेते हैं ये जो क्रिप्टो वायर है इनके बारे में। तो इसकी जो जो एम डी एंड सी ओ हैं वो है जगदीश सोनागर और इसकी हेडक्वार्टर्स है मुंबई महाराष्ट्र में। अब बात कर लेते हैं जो क्रिप्टो करेंसी की जो क्या क्या इसमें ऐड है। पहली है bitcoin, Ethereum, Binance coin, Solana, Cardano, Ripple, ऐसे डोज कॉइन, ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट कॉइन्स हैं जो कि इसमें ऐड होंगे। आगे बढ़ लेते हैं। इंडिया ने अचीव किया है highest ever exports of USD, यानी डॉलर की बात हो रही है, यूएसडी 37.29 बिलियन, जो कि दिसंबर 2021 में हम लोगों ने एक्सपोर्ट किया है। ये अब तक की सबसे ज़्यादा है ये कहा जा रहा है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर, जो कि है एप्पल बन गया है first company to touch three trillion three trillion market capitalisation. Market capitalisation क्या होता है? कोई भी कंपनी होती है तो उसकी कुछ आउटस्टैंडिंग शेयर्स होता है, यानी मार्केट में जब भी वो लिस्ट होती है ना तो उसका कुछ शेयर प्राइसेस होती हैं। सपोज जैसे कि मैं एग्जांपल के थ्रू बताऊं, रिलायंस की एक शेयर की प्राइस अभी चल रही है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ और मार्केट में आप समझ लीजिए एक करोड़ शेयर्स है, तो एक करोड़ इंटू टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो जितना होगा, मैं ये एक करोड़ जो है वो मैं अप्रॉक्सीमेट बता रहा हूँ, अप्रॉक्सीमेट भी नहीं, मैं अपने अंदाजे से बता रहा हूँ, तो इसका एग्जैक्ट नंबर कुछ वेरी हो सकता है। तो ये जो दोनों मल्टीप्लाई करेंगे तो जो आएगा वैल्यू वो ही होता है मार्केट कैपिटलाइजेशन। तो उसी हिसाब से एयरटेल, एयरटेल बोल रहा हूँ, एप्पल जो है, एप्पल क्या हुआ है, उन्होंने थ्री ट्रिलियन जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है उसको टच कर कर दिया है। ओके, तो एप्पल का जो सीईओ की बात करें तो वो है टिम कुक और इसके हेडक्वार्टर्स है कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट्स में। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर, जो कैप्टन है हरप्रीत चंडी, ये बन गए हैं first women of colours to make solo trip to South Pole. यानी जो कैप्टन हरप्रीत चंडी है ये इन, ए, पहले वुमन बन चुके हैं जो अपने जो तिरंगा है उसे साउथ पोल पे लहराने वाले, अपने वहाँ के जो, जो ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, इतना ही आपको इस, इस न्यूज़ से याद रखना है। अब आपको मुझे देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि जो इंडिया अंटार्कटिका, अंटार्कटिका जो आइलैंड है, आइलैंड यानी जो कॉन्टिनेंट है, उसमें जो हमारे इंडिया के कुछ तीन बेस स्टेशन है, तो उसका नाम यहाँ पर दिया हुआ है। जैसे कि पहला है दक्षिण गंगोत्री, दूसरी है मैत्री, तीसरी है भारती। ठीक है, ये तीन नामक हम लोगों का वहाँ पर बेस सेंटर है, बेस स्टेशन है। ठीक है, परमानेंट रिसर्च बेस सेंटर से। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर, वो है जी अशोक कुमार, इनको अपॉइंट किया गया है as a new director of NMCG. NMCG का मतलब क्या है? National mission for clean Ganga, ये मिशन है। तो इसका अभी डायरेक्टर जनरल कौन बन गए हैं? जी अशोक कुमार। ओके, तो इतना चीज़ आपको यहाँ से याद रखना है। आगे है ओ एन जी सी यानी Oil and natural gas corporation इनको यहाँ पर अपॉइंट हुआ है कौन? अलका मित्तल। ये पहली वुमेन सीएमडी बन गई है। सीएमडी यानी chairman and managing director. ONGC में ये पहली बार हुआ है कि कोई वुमेन सीएमडी बन गई है, तो वो कौन है? अलका मित्तल। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसे आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर, वो है डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने लॉन्च किया है एक web portal for PM awards for excellence in public administration. जो जितेंद्र सिंह है, जो कि यूनियन मिनिस्टर है, मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, ministry of science and technology के, उन्होंने लॉन्च किया है एक वेब पोर्टल, यानी एक वेब पोर्टल जहां पर क्या होगा, जो पीएम का जो अवार्ड है, पीएम जो अवार्ड मिलता है ना एक्सेलेंस इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, उससे उसका डेटा दिखाया जाएगा या रखा जाएगा। ओके, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है बट हाँ ध्यान रखने वाली तो बात है इसमें। अगर आपको पूरी डिटेल में जानना है तो यहाँ पर मैंने पूरी डिटेल में प्रोवाइड किया हुआ है, आप डिटेल में आराम से पढ़ सकते हैं। ओके, तो आगे बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर, जो वाइस एडमिरल है एस एच शर्मा, जो इंडियन नेवी के 1971 वॉर में ये पार्टिसिपेट या फिर उसमें थे, उन्होंने उनका निधन हो गया। तो ये है वो इंसान vice admiral S H Sharma. Okay, इनका जन्म हुआ था उड़ीसा में, उस टाइम जो ब्रिटिश कॉलोनी में, ब्रिटिश टाइम का बात है ये, ये उड़ीसा में जन्म हुए। उसके बाद इनको मौका मिला 1971 वॉर में पार्टिसिपेट करने का और ये पार्टिसिपेट किए और अभी इनका निधन हो गया है। इनका नाम क्या है? S H Sharma. Okay, इनकी नाम पर एक ऑटोबायोग्राफी भी आया है, माई ईयर्स एट सी नामक एक पुस्तक भी अवेलेबल है, आप चाहें तो इनके बारे में डिटेल में पढ़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, three time Olympic gold winning जो ट्रिपल जंप चैंपियन है, जिनका नाम है विक्टर सनी सनिएवेव, ये वो पर्सनालिटी हैं, इनका भी निधन हो गया है। ओके, तो ये भी आप ध्यान में दे सक रख सकते हैं। तो इनको ओलंपिक गोल्ड मेडल मिला है, तो कितने बार मिला है? तीन बार। पहली बार मेक्सिको में मिला था, सेकंड मेक्सिको में 1968 में, सेकंड मुनिच में मिला था 1972 में, थर्ड टाइम इनको मॉन्ट्रियल में मिला था 1976 में। इनका भी निधन अभी हाल ही में हो चुका है।
अगला बात करते हैं world Braille day. Braille day यानी जो जित जिनका भी आँखें नहीं होती हैं उनको क्या है एक एक टाइप की लिपि सिखाई जाती है जिनको कहते हैं ब्रेली लिपि। यानी कुछ डॉट्स होते हैं, वो डॉट्स के द्वारा एक पैटर्न बनाया जाता है और उस पैटर्न के ऊपर अगर कोई भी ब्लाइंड हाथ अगर रखता है तो उनको एक पैटर्न समझ आती है। वो जो उभरे हुए जो पैटर्न्स होते हैं उसी को वो वो पैटर्न किसने बनाया था? लुइस ब्रेली। तो इन्हीं के नाम पर यानी इन्हीं के बर्थडे के ऊपर र्थ जनवरी को हर साल ब्रेली डे यानी ये ऑब्जर्व किया जाता है। ओके, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो इसी के साथ हम लोगों का आज का जो Current Affairs यानी सिक्स जैन का Current Affairs जो है वो हम लोगों ने कंप्लीट कर दिया है। तो अगर आपको ये video अच्छी लगी है तो लाइक करें और जितने भी जो ज़रूरतमंद लोग हैं या फिर एजुकेशनल ग्रुप्स है वहाँ पर आप इस video को शेयर कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप इस चैनल में अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर चुका हूँ। तो इसी के साथ कहना चाहता हूँ थैंक यू. मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद।